नमस्कार, स्वागत है आपका प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजी पर। मैं यश राज तिवारी आज आप सभी के समक्ष उपस्थित हुआ हूं जून 2024 के मासिक राशिफल को लेकर। आज के इस राशिफल में हम चर्चा करने जा रहे हैं कि प्रत्येक राशि के जातकों के लिए जून 2024 क्या लेकर के आ रहा है। इस राशिफल में हम कुछ मुख्य पहलुओं को कवर करेंगे, जैसे कि आपका स्वास्थ्य, आपकी शिक्षा, आपका प्रेम, आपका दाम्पत्य जीवन, आपकी मैरिड लाइफ, आपका व्यापार या मूलतः हम कह सकते हैं आपका करियर। जैसा कि आप सभी दर्शक जानते हैं, ये राशिफल का कार्यक्रम मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ ये चंद्र राशि पर आधारित है, अर्थात आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि पर बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है या चंद्र राशि है। उसी राशि के आधार पर आप इस राशिफल के कार्यक्रम को देख सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि जो जून 2024 है, इस मंथ में किन ग्रहों का गोचर परिवर्तन होने जा रहा है। तो जैसे ही इस मंथ की शुरुआत होगी, फर्स्ट ऑफ जून 2024 के दिन ही मंगल मीन राशि को छोड़ करके मेष राशि में प्रवेश करने को जा रहे हैं। साथ ही साथ 12 जून 2024 को शुक्र वृषभ राशि को छोड़ करके मिथुन राशि में प्रवेश करेंगे। 14 जून 2024 को बुध वृषभ राशि से निकल करके मिथुन राशि में प्रवेश करने वाले हैं। साथ ही साथ सूर्य, जो कि प्रत्येक माह अपना राशि परिवर्तन करते हैं, वो वृषभ राशि को छोड़ करके 15 जून 2024 के दिन मिथुन राशि में प्रवेश कर जाएंगे। तो जो हमारा राशिफल का कार्यक्रम होगा ये मुख्यतः इन्हीं ग्रहों के गोचर पर आधारित होने वाला है। जैसा कि आप सभी दर्शक जानते हैं कि जो ग्रहों का गोचर होता है वो निर्भर करता है आपकी जन्म कुंडली की प्लेनेटरी पोजीशन पर। तो ये मूलतः गोचर का प्रभाव है। यदि आप अपनी जन्म कुंडली का सूक्ष्मति सूक्ष्म रूप से विश्लेषण कराना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप के माध्यम से संपर्क करके आप अपनी जन्म कुंडली अध्ययन का अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। यदि आप इस कार्यक्रम को देखते हैं और इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किया जाता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आइए अब हम चर्चा प्रारंभ करते हैं राशियों के क्रम में सातवीं राशि अर्थात तुला राशि के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है जून 2024 का ये मंथ। तुला राशि के जातकों के लिए यदि हम देखते हैं तो राशिपति बनते हैं शुक्र, और जैसे ही इस मंथ की स्टार्टिंग हो रही है शुक्र जन्म कुंडली के अष्टम भाव में संचरण करने जा रहे हैं, जहां पर ये केतु की दृष्टि से दृष्ट रहेंगे। साथ ही साथ मंथ की शुरुआत में आपकी कुंडली के अष्टम भाव में बुध, गुरु, शुक्र और सूर्य चार ग्रहों की युति बनेगी। सबसे पहले तो ट्वेल्थ जून तक राशिपति का अष्टम भाव में स्वराशि में होकर के संचरण करना कहीं ना कहीं स्वास्थ्य से संबंधित कुछ हद तक परेशानियां आपको देखने में मिल सकती हैं। जैसे कि शुगर की यदि आप पेशेंट थे तो शुगर के लेवल्स कुछ ज़्यादा ही हाई जा सकते हैं। किडनी से संबंधित यदि आपको कुछ परेशानी थी तो किडनी से संबंधित परेशानियां आपको देखने में मिल सकती हैं। पेट जन्य रोग, जोड़ों में, हड्डियों में दर्द की शिकायत आपको देखने में मिल सकती है। साथ ही साथ स्किन से संबंधित परेशानियां देखने में आपको मिल सकती हैं। ट्वेल्थ जून के बाद में जैसे ही शुक्र राशि परिवर्तन करके नाइन्थ हाउस में जाएंगे आपको आपके भाग्य का साथ मिलेगा और जो स्वास्थ्य से संबंधित परेशानियां इन बारह चौदह दिनों में आपके साथ में हुई थी उन परेशानियों में कमी आ जाएगी। फलस्वरूप आधा मंथ जो है जून का, स्पेशली आप मान के चलिए कि फिफ्टींथ जून तक हेल्थ को लेकर के फ्लक्चुएशंस को लेकर के आ रहा है और फिफ्टींथ जून के बाद में फिर हेल्थ में सुधार आता हुआ आपकी कुंडली के हिसाब से दिखाई दे रहा है। तो आपको अपने स्वास्थ्य पर ध्यान देना चाहिए, अपने खान पान पर आपको नियंत्रण लगा करके चलना चाहिए। यदि आपका शुगर बॉर्डर लाइन पर रहता है तो जाकर के एक बार चेक करा लीजिएगा और अपने शुगर इंटेक का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की आवश्यकता है। शिक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो पंचमेश शनि है और पंचम भाव में ही गोचर कर रहे हैं और शिक्षा कारक गुरु का गोचर अष्टम भाव में है। इसके चलते कहीं ना कहीं पढ़ाई की स्थिति तो अच्छी है, पढ़ाई में आपका मन भी लगेगा, कंसंट्रेशन इश्यूज भी नहीं आते हुए दिखाई दे रहे हैं। रिसर्च की फील्ड के जो विद्यार्थी हैं, जो लोग रिसर्च से जुड़े हुए थे, किसी तरह की खोज इत्यादि को करते हैं, उनके लिए मंथ ज़्यादा अच्छा है। प्रेम संबंध के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो पंचमेश शनि ही बनते हैं, पंचम भाव में है, शुक्र भी अष्टम भाव में है। जैसे ही शुक्र राशि परिवर्तन करेंगे ट्वेल्थ जून के बाद में, तब आप देखेंगे कि आपकी जो लव लाइफ में जो परेशानियां आ रही थी, गलतफहमी उत्पन्न हो रही थी, उसमें कमी आ जाएगी। ट्वेल्थ जून तक लव लाइफ के पॉइंट ऑफ व्यू से मंथ अच्छा नहीं है, बट बारह जून के बाद से प्रेम संबंधों के दृष्टिकोण से देखा जाए तो आपके लिए मंथ काफ़ी अच्छा है और भाग्य भाव में शुक्र होंगे, जिसके चलते आप अपने लवर के साथ में, अपने प्रेमी के साथ में, या आप मैरिड हैं तो अपने जीवन साथी के साथ में, स्पेशली अपने पत्नी के साथ में बाहर कहीं घूमने को जा सकते हैं। धार्मिक यात्रा इत्यादि पर जाने के लिए आपके लिए मंथ आ रहा है ट्वेल्थ जून के बाद में। शुक्र नवम भाव में गोचर करेंगे तो आपकी धार्मिक वृत्ति को जागृत करेंगे, कहीं ना कहीं धर्म की तरफ आपका रुझान बढ़ेगा, साधना इत्यादि की तरफ आपका रुझान बढ़ेगा, धर्म की तरफ आपका अट्रैक्शन बढ़ने वाला है। आपके लिए सलाह यही रहेगी कि परोपकारिता करिए, लोगों पर दया दिखाएं, आप लोगों की मदद करें, दान दक्षिणा हो सके आपकी जितनी कैपेसिटी है उसके अकॉर्डिंग यदि आप दान दक्षिणा करते हैं तो वो करना भी आपके लिए इस मंथ में बहुत बेनिफिशियल रहेगा। दाम्पत्य जीवन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो मंगल सप्तम भाव के स्वामी होकर के सप्तम भाव में रोचक नामक महापुरुष योग लगा करके संचरण कर रहे हैं। यहाँ पर यदि हम मैरिड लाइफ के दृष्टिकोण से देखते हैं तो मैरिड लाइफ में कहीं ना कहीं परेशानियां हैं। जीवन साथी के व्यक्तित्व में अहंकार की वृद्धि आपको देखने में मिलेगी। मंगल की दृष्टि आपके भी लग्न पर होने के चलते आपके भी क्रोध की वृद्धि आप में देखने में मिलेगी, जिसके चलते कहीं ना कहीं मैरिड लाइफ में परेशानियां क्रिएट हो सकती हैं। सप्तम भावस्थ स्वराशिस्थ मंगल पर जब शनि की दृष्टि पड़ेगी तो ये भी कहीं ना कहीं दाम्पत्य जीवन में प्रतिकूलता को प्रदर्शित करता है। दाम्पत्य जीवन में परेशानियां आती हुई दिखाई दे रही हैं। किसी तीसरे का आगमन भी होना संभव है। साथ ही साथ गलतफहमी भी आपकी मैरिड लाइफ में क्रिएट हो सकती है। तो आपको अपने जीवन साथी से कलह करने से बचना चाहिए और अपने भी व्यवहार को संतुलित बना करके रखना चाहिए। अहंकार, क्रोध और वाणी की कड़वाहट से बचना चाहिए, नहीं तो मैरिड लाइफ में बड़ी परेशानी इस मंथ में आ सकती है। व्यापारिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो व्यापार में तो लाभ की ही स्थिति बन रही है, धन की स्थिति अच्छी होने वाली है। व्यापारिक पॉइंट ऑफ व्यू से धन का आगमन तुला राशि के जातकों के लिए जून 2024 मंथ में दिखता है और धन का संचयन होता हुआ भी दिखाई दे रहा है। तो व्यापार से धन आगमन भी होगा और वो धन संचित भी होगा। परंतु यदि आपका व्यापार पार्टनरशिप में है तो पार्टनर के साथ में मतभेद होते हुए दिखाई दे रहे हैं। फलतः आपको पार्टनर का सम्मान करना चाहिए और पार्टनर से मतभेद करने से बचना चाहिए, नहीं तो ये कहीं ना कहीं आपके व्यापार में एक नेगेटिव इम्पैक्ट देगा और जो हम धन से संबंधित पॉजिटिविटी उसको देख रहे हैं उस पॉजिटिविटी में काफ़ी हद तक कमी देखने में आपको मिलेगी। तो इस चीज़ का आपको इस मंथ में ध्यान रखना है। इसके लिए कुछ उपाय हैं जो कि आपकी मैरिड लाइफ और पार्टनरशिप में प्रॉब्लम आ रही है, वो मैं अभी आने वाले समय में आपको बताता हूँ। करियर, जो लोग नौकरी पेशा हैं, करियर के पॉइंट ऑफ व्यू से मंथ अच्छा है, बस आपको अपने अहंकार पर नियंत्रण रखना है, अपने क्रोध पर नियंत्रण रखना है। यदि आप जल्दबाजी करते हैं किसी भी काम को, यदि आप करते हैं वर्क प्लेस पर आपको कोई भी काम मिलता है तो उसको रीचेक अवश्य ही कर लीजिएगा, नहीं तो जल्दबाजी की वजह से वो काम गलत हो सकता है और उसकी वजह से बॉस के साथ में आपके जो संबंध है उसमें खराबी आते हुए इस मंथ में दिखाई दे रही है। बाकी करियर में ग्रोथ भी है, बस आप अगर अपने क्रोध पर नियंत्रण रख लेते हैं तो करियर को लेकर के कोई बहुत ज़्यादा परेशानी आपको इस मंथ में देखने में नहीं मिलेगी। जो लोग शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं उनके लिए मंथ काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। जो लोग किसी रिसर्च फील्ड से बिलोंग करते हैं, रिसर्च किसी चीज़ की करते हैं, खोजने में लगे हुए रहते हैं किसी चीज़ को, उनके लिए मंथ काफ़ी अच्छा है। वो लोग जो साधना की फील्ड में, ज्योतिष की फील्ड में, ऑकल्ट साइंस की फील्ड में, वास्तुशास्त्र इत्यादि की फील्ड में हैं, उनके लिए ये मंथ कहीं ज़्यादा अच्छा है। वो जिस चीज़ को पढ़ रहे थे, जिस चीज़ की खोज कर रहे थे, कुछ नया उसमें फाइंड कर सकते हैं। ज्योतिष के सूत्र आपको बहुत अच्छे से इस मंथ में समझ में आ सकते हैं। इस पॉइंट ऑफ व्यू से मंथ आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होता हुआ दिखाई दे रहा है। पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा। पिता के स्वास्थ्य में फिफ्टींथ जून के बाद में परेशानियां आपको देखने में मिल सकती हैं, तो पिता के स्वास्थ्य का यदि आप ध्यान रखते हैं तो ये मंथ ठीक है। मंथ के मिड में आपको कुछ हद तक मानसिक अशांति देखने में मिलेगी, बट जैसे ही मंथ और वो समय आगे बढ़ेगा, पाँच सात दिन का वो समय रहेगा, उसके बाद में उन मानसिक अशांतियों में अपने आप ही कमी आपको देखने में मिल जाएगी। तो ओवरऑल तुला राशि के जो जातक हैं उनके लिए जून 2024 का राशिफल यही था। अब जो परेशानियां हैं उनको कम करने के लिए मैं आपको उपाय बताता हूं। सबसे पहले तो आपको पत्नी का सम्मान करना है और पत्नी के साथ शुक्रवार के दिन देवी मंदिर में जाकर के दर्शन कर लेना चाहिए। इलायची को जल में उबाल करके शुक्रवार के दिन उस जल से यदि आप स्नान करते हैं तो ये उपाय करना भी आपके लिए बेनिफिशियल होगा। हनुमान जी के मंदिर में जाकर के मंगलवार के दिन दर्शन करिए और मंगलवार के दिन ही हनुमान जी के मंदिर में थोड़ा शहद का दान करें तो वो उपाय करना भी आपके लिए अच्छा होगा। साथ ही साथ चार शनिवार जो हैं तो चारों शनिवार एक एक पार्ट सुंदरकांड का यदि आप करते हैं तो ये चार उपायों को करना आपके लिए इस मंथ में काफ़ी हद तक बेनिफिशियल रहने वाला है। यदि आपको लगता है कि क्रोध की अधिकता बहुत ज़्यादा हो रही है तो अपने ऊपर से ग्यारह लाल मिर्च को घुमा करके जल प्रवाह कर दीजिएगा मंगलवार के दिन, तो उससे भी क्रोध की अधिकता जो है उसमें काफ़ी हद तक कमी देखने में आपको मिल जाएगी। तो प्रिय दर्शकों, ये था तुला राशि के जातकों के लिए जून 2024 का राशिफल। आशा करता हूँ कि तुला राशि के जातक मेरे द्वारा बताए गए इस राशिफल के कार्यक्रम से संतुष्ट होंगे। यदि आप इस कार्यक्रम को देखते हैं और इस कार्यक्रम के माध्यम से आपका कुछ भी लाभ होता है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इन फ्यूचर जो भी कंटेंट मेरे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किया जाता है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आज के इस कार्यक्रम में बस इतना ही रखते हैं। नमस्कार।